दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम जो है HDFC BANK में FD किस तरह से ऑनलाइन घर बैठे ही अपने मोबाइल के द्वारा जो है FD में इन्वेस्टमेंट किस तरह से कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा कि किस तरह से जो है आप HDFC BANK में FD करके और हाई रिटर्न पा सकते हैं। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। HDFC BANK के Fixed Deposit में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपके पास चाहे फ़ोन हो या लैपटॉप हो, आप इसमें जो भी ब्राउजर यूज कर रहे हो, ब्राउजर के सर्च बॉक्स में जाके आपको टाइप कर लेना है HDFC net banking. यानी सबसे पहले हमारे को Fixed Deposit में Investment करने के लिए HDFC की नेट बैंकिंग को ओपन करना है। इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें जो आपको जो है सबसे पहले जो दिया हुआ है नेट बैंकिंग HDFC, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने जो इसमें यूजर आईडी और पासवर्ड सेट कर रखा है, वो यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के सबसे पहले जो HDFC का नेट बैंकिंग का पेज होता है उसको ओपन कर लेना। तो इस तरह से पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। अभी दोस्तों आप देख सकते हो इसमें राइट साइड में ट्रांजेक्ट का ऑप्शन दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है कि FD में इन्वेस्टमेंट करने के लिए जो ट्रांजेक्ट का ऑप्शन है इसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं ट्रांजेक्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही आप देख सकते हो पेज को थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में इसमें लिखा हुआ है सेकंड ऑप्शन में open Fixed Deposit less than पाँच करोड़, पाँच करोड़ तक की जो है आप जो है इसमें FD में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो ओपन Fixed Deposit का जो ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर हमारे को क्लिक करना है। क्लिक करते इस तरह का पेज आ जाएगा, ओपन न्यू Fixed Deposit. तो इसमें सबसे पहले ऑप्शन आएगा टाइप ऑफ FD। तो इसमें कई टाइप दिए हुए हैं, जैसे regular deposit, five year tax saving deposit और हेल्थ केयर FD। तो दोस्तों नॉर्मली हमारे लिए वही सबसे बढ़िया रहेगा जो पहले वाला ऑप्शन है रेगुलर डिपॉजिट, यही FD हमारे लिए सबसे बेस्ट रहेगा। इसके बाद में इसमें विड्रॉल ऑप्शन, तो विड्रॉलेबल FD यानी आप इसको जब चाहोगे तब आप विड्रॉल कर सकते हो, यानी इमरजेंसी में कहीं पैसों की जरूरत पड़ गई तो आप इसको विड्रॉल कर सकते हो। इसके बाद में पेज को और ऊपर की तरफ स्क्रॉल करोगे तो इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा प्लेस ऑफ FD, यानी जो है अगर आपका जो बैंक इसमें बैंक में करना चाहते हो, जो बैंक की होम ब्रांच है तो होम ब्रांच का पूरा जैसे स्टेट, सिटी और ब्रांच दे देगा। इसके अलावा आप कहीं दूसरी ब्रांच में करना चाहते हो अपनी FD, तो दोस्तों इसमें जो अदर का ऑप्शन दिया हुआ है, अदर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके आप किसी दूसरी ब्रांच में भी जो है FD में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, या फिर होम ब्रांच में करना चाहते हो तो इसको जो है होम ब्रांच ही रहने देना है, होम ब्रांच आपकी शो कर देगी। पेज को ऊपर की तरफ और स्क्रॉल करोगे तो इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। इसमें डिपॉजिट अमाउंट, तो डिपॉजिट अमाउंट में आप जितने की FD करना चाहते हो वो आपको इसमें फिलअप कर देना है। तो इसमें आप देख सकते हो मल्टीप्लाई सौ, तो मल्टीप्लाई हंड्रेड के अकॉर्डिंग टू ही आप जो है FD में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। आगे इसमें दिया हुआ है व्यू FD इंटरेस्ट रेट, तो आप यहाँ पर जो है FD का इंटरेस्ट रेट यानी कि कितने दिन की करने पर मेरे को जो है HDFC BANK द्वारा कितना इंटरेस्ट दिया जा रहा है वो भी आप इसमें FD करने से पहले उसको देख ले, कंफर्म कर ले और जो आपको ज़्यादा इंटरेस्ट मिले उतने की ही FD करे। तो जैसे मैंने इसमें पाँच हज़ार रुपये, यानी सपोज करो मैं पाँच हज़ार रुपये की करना चाहता हूँ, आप पाँच से ज़्यादा भी कर सकते हो, पाँच हज़ार रुपये की करना चाहता हूँ तो मिनिमम पाँच हज़ार रुपये है और ज़्यादा जो है आप देख ही सकते हो इसमें नीचे लिखा हुआ है वो कर सकते हो। अभी सेलेक्ट डिपॉजिट टाइप, यानी आप जो इंटरेस्ट है, जो एफडी पर इंटरेस्ट है वो किस तरह से लेना चाहते हो, डेज बिटवीन यानी पहले वाला ऑप्शन सेलेक्ट करोगे तो 7 से 180 डेज के बीच में लेना चाहते हो, या जो है मंथली आप जो है एफडी का इंटरेस्ट लेना चाहते हो, या क्वार्टरली जो है इंटरेस्ट लेना चाहते हो, या री इन्वेस्ट ऑफ इंटरेस्ट यानी जो आपको इंटरेस्ट मिल रहा है उसको आप री इन्वेस्ट, यानी री इन्वेस्ट का मतलब है दोस्तों आप एफडी में ही वापस जो है उस इंटरेस्ट को इन्वेस्ट करना चाहते हो। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि इसमें अगर आपको पैसे की ज़रूरत नहीं है तो आप जो सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है री इन्वेस्टमेंट ऑफ इंटरेस्ट के ऑप्शन को ही सेलेक्ट करें। इससे क्या है कि आपको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। तो दोस्तों ये नीचे वाला आपको जो है सेलेक्ट कर देना है, या दोस्तों आपको मंथली या क्वार्टरली अगर पैसों की ज़रूरत है किसी काम के लिए तो आप फिर दोस्तों ये मंथली या क्वार्टरली का जो ऑप्शन है वो भी सेलेक्ट कर, जैसा आप ऑप्शन इसमें सेलेक्ट करोगे उसी के अकॉर्डिंग टू जो है इसका जो इंटरेस्ट मिलेगा वो हमारे को मिलेगा। तो अगर आपको पैसे की जरूरत नहीं है तो आप री इन्वेस्टमेंट ऑफ इंटरेस्ट के ऑप्शन पर सेलेक्ट कर दें। तो मैं आपको यही गाइड करूंगा। ये मैंने जैसे सेलेक्ट कर दिया, इसमें आप देख सकते हो कि मिनिमम जो है टाइम, मिनिमम टर्म यानी 6 मंथ और 1 डेज और मैक्सिमम 120 मंथ। अभी मिनिमम अमाउंट भी आप देख सकते हो पाँच हज़ार रुपये और मैक्सिमम अमाउंट चार करोड़ निन्यानवे लाख समथिंग। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है यहाँ पर देख सकते हो कि मैं मिनिमम कितना अमाउंट और मैक्सिमम कितना अमाउंट यानी 5 करोड़ से थोड़ा सा ही कम जो है मैक्सिमम अमाउंट है। तो आपके पास जिस हिसाब से पैसे हो, जैसे 5000 के ऊपर, उसी के अकॉर्डिंग टू आप जो है इसमें एफडी में इन्वेस्टमेंट करें। तो इसके बाद में पेज को और ऊपर की तरफ स्क्रॉल करोगे तो इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा डिपॉजिट पीरियड, यानी आप कितने दिन के लिए एफडी करना चाहते हो। तो दोस्तों ऊपर मैंने बताया था कि एफडी का इंटरेस्ट रेट की टेबल है, तो उसको देख के और आप कंफर्म कर ले कि कितने दिन की करने पर मेरे को जो है इंटरेस्ट ज़्यादा मिलेगा, तो उतने ही दिन इसमें सबसे पहले आपको मंथ और आगे डेज, जैसे मैंने 7 मंथ और 0 टू डेज यानी 5 साल 2 दिन की एफडी में इन्वेस्ट मैंने कर दिया है। तो आप जितना करना चाहो यहाँ से जो है आप सेलेक्ट कर लें। इसके बाद में सेलेक्ट मैच्योरिटी इंस्ट्रक्शन, मैच्योरिटी यानी जब हमारी एफडी मैच्योर हो जाएगी जो हमने सेलेक्ट किया है, तो रिन्यू प्रिंसिपल एंड इंटरेस्ट यानी जो हमारे को जो प्रिंसिपल अमाउंट और जो इंटरेस्ट है उसको हम दोनों को जो है वापस रिन्यू का मतलब है ऑटोमेटिक एफडी, अगर ये ऑप्शन कर देंगे तो ऑटोमेटिक हमारी एफडी कन्वर्ट हो जाएगी। इसके बाद में सेकंड ऑप्शन है renew principal amount, principal amount को ही रिन्यू करना चाहते हो या डू नॉट रिन्यू, रिन्यू ही नहीं करना चाहते हो, यानी जब आपकी मैच्योर हो गई तो आप जो है उसका जो है पूरा का पूरा पैसा प्रिंसिपल और जो है इंटरेस्ट दोनों लेना चाहते हो। तो दोस्तों जैसा आपको जरूरत हो वही ऑप्शन, तो मैं इसको डू नॉट रिन्यू का ऑप्शन मैंने सेलेक्ट कर दिया, यानी मेरे को रिन्यू नहीं चाहिए, अब जैसे ही मेरा टाइम पीरियड कंप्लीट मेरे को जो है पैसे चाहिए इंटरेस्ट के साथ। अब इंटरेस्ट पेएबल यानी इंटरेस्ट पेएबल तो इसमें जो है एच मैच्योरिटी का ऑप्शन दिया हुआ है, यही रहने यही रहेगा, इसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते। इसके बाद में इंटरेस्ट पेएबल मोड, तो by transfer to saving account, तो ये ऑप्शन इसमें जो है, इसमें हम छेड़छाड़ नहीं कर सकते, ये डिफ़ॉल्ट है। इसके बाद में जो है इंटरेस्ट जो है by transfer to saving account, यानी जो हमारा सेविंग अकाउंट है उसी के द्वारा, उसी के सेविंग अकाउंट पर ही हम एफडी कर रहे हैं। इसके बाद में ऑप्शन है principal and interest credit account number. तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो सेविंग अकाउंट है, हम जो है सेविंग अकाउंट से ही कर रहे हैं, तो मेरा सेविंग अकाउंट का जो है यहाँ पर जो है शो कर देगा अकाउंट नंबर। तो एक बार आपको जो है उसको भी जरूर चेक कर लेना है कि कुछ गड़बड़ तो नहीं है। इसके बाद में दोस्तों ऑप्शन दिया हुआ है click nominee facility to be availed. तो आप जो है इसमें नॉमिनी फैसिलिटी चाहते हो तो दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि आप चाहे किसी भी प्रकार का बैंक अकाउंट हो या आपकी कोई भी सेविंग स्कीम हो, चाहे किसी भी बैंक में हो, पोस्ट ऑफिस में हो, म्यूचुअल फंड में हो, किसी भी प्रकार की सेविंग स्कीम हो, दोस्तों आप ज़रूर उसमें जो है नॉमिनी ऐड करें, क्योंकि खुदा न खास्ता आपको कुछ हो गया तो वो नॉमिनी उन पैसों का हकदार, नॉमिनी में चाहे आप किसी को भी नॉमिनी करें, तो मैंने यस कर दिया है नो, नॉमिनी में। और जो है डिस्प्ले नॉमिनी नाम ऑफ एफडी एडवाइस यानी एफडी में, तो मैंने यस कर दिया है। इसके बाद में रेप्लिकेट सेविंग अकाउंट नॉमिनी, यानी यह बोल रहा है कि आप जो सेविंग अकाउंट है उसी की नॉमिनी का रहना चाहते हो तो पहले वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, या फिर दूसरा ऑप्शन भी दिया हुआ है please enter a new nominee name, यानी अगर आप किसी दूसरे को नॉमिनी नेम चेंज करना चाहते हो तो सेकंड वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मेरा जो है जो इसमें सेविंग अकाउंट है वही मैं इसमें नॉमिनी ऐड चाहता हूं, तो मैंने फर्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर जो है इसमें क्लिक कर दिया है। ये सब कार्रवाई करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है कि इसको कंटिन्यू कर देना है। तो आपको जो है नॉमिनी इसमें आप जो है ज़रूर ऐड करें, चाहे किसी भी प्रकार की सेविंग स्कीम क्यों न हो। जैसे ही मैंने इसको कंटिन्यू किया, कंटिन्यू करते ही वही डिटेल जो हमने अभी फिलअप की है वो पूरी की पूरी डिटेल हमारे पास जो है शो कर देगी। तो आपको पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते जाना है और पूरी की पूरी डिटेल आपको एक बार फिर कंफर्म कर लेना है कि जो मैंने डिटेल इसमें फिलअप की है वो सही है या नहीं है। अभी दोस्तों आप देख सकते हो कि डिपॉजिट अमाउंट जैसे मैंने पाँच हज़ार का किया है तो मेरा मैच्योरिटी में जो है सात हज़ार छिहत्तर रुपये मेरे को जो है मिलेंगे। तो ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट करके यहाँ पर सब कुछ जो है शो कर देगा। अभी डिपॉजिट पीरियड भी शो कर देगा और मैच्योरिटी डेट, यानी मैच्योरिटी डेट जो है मेरी कब है। इसके बाद में rate of interest, rate of interest मेरे को जो है सेवन परसेंट के हिसाब से इसमें जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर सब कुछ आपको जो है कंफर्म कर देगा कि आपको जो है कितनी मैच्योरिटी मिलेगी, कब आपकी जो है कब मिलेगी और इसमें जो इंटरेस्ट रेट मिलेगा आपको वो किस हिसाब से मिलेगा। तो यहाँ पर सब कुछ शो कर देगा। पेज को ऊपर की तरफ आपको दोस्तों स्क्रॉल करते जाना है और जो हमने अभी तक डिटेल इसमें फिलअप की है वही डिटेल यहाँ पर दोबारा शो होगी। तो आपको जो है एक बार कंफर्म करने के लिए चेक कर लेना है। अभी दोस्तों इसमें नॉमिनी का नाम भी ऑटोमेटिक शो कर देगा कि आपने जो बैंक में नो-, नॉमिनी दिया था वो ही इसमें शो कर देगा। पेज को फुल्ली ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और इसमें दो ऑप्शन दिया हुए हैं, जैसे check box, I wish to save this as a My FD template for future, अगर आप इसको फ्यूचर के लिए करना चाहते हो तो फर्स्ट वाले चेक बॉक्स पर तो मेरे को नहीं चाहिए, तो सेकंड वाला में टर्म्स एंड कंडीशन है, उस चेक बॉक्स के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है और दोस्तों इसको कंफर्म कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही मैं कंफर्म करूंगा तो ये एक ईजी सा स्टेप है, इसके द्वारा जो है मेरी एफडी जो है इन्वेस्टमेंट हो गई है। तो जैसे ही मैं कंफर्म करूंगा, कंफर्म करते ही देख सकते हो दोस्तों इस तरह का मैसेज आ जाए, congratulation successfully booking a fixed deposit, यानी मेरी जो है Fixed Deposit जो है सक्सेसफुल बुक हो गया है और आपके जो सेविंग अकाउंट है उससे पैसे जो है एफडी में ऑटोमेटिक ट्रांसफर हो जाएंगे। यहाँ पर भी दोस्तों आप देख सकते हो वही है मैच्योरिटी डेट और जो है आपको कितने रुपए उसके मिलेंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही ईजीली, बहुत ही ईजीली तरीके से जो है HDFC BANK में और जो है एफडी बुक कर सकते हो घर बैठे ही, वो भी अपने मोबाइल के द्वारा। आपको किसी एजेंट वगैरह के पास कहीं भी जाने की जरूरत नहीं। फिर भी दोस्तों आपको कोई भी क्यूरी हो, कुछ नहीं समझ में आ रहा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे, मैं जितनी हो सके पूरी हेल्प करूंगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.